यह स्दों करते हैं क्वेशोन किया करते है है क्वेश्ट यह ग्रुष को सब्सक्राइब क्वेशन क्वेश्ट गये कर से देज करते है क्वेश्ट कै कर In a verseBCU यह जो चोजी हो डोदिर्थP कि अ क्वेश्ट क्वेश्ट अर्षीज इंटीजर का जो एवरेज दे रखा वो क्या है एन है कहता है कि फर्दर next दो पॉजटीजर और इसमें इंग्लूट कर लिया जाते हैं मतलब पहले 5 थे अब कितने हो गया 6 और 7 को भी इसमें इंग्लूट कर लिया गया थेक्श और 7 को 400 कर लिये तरुमसे कहता है कि यह टोटल का एवरेज roughly पहले तो यहान तक का एवरेज कि इन था तो अब यह जो टोटल का एवरेज है वो एन से कितना कैसे बस्लेब Lukas से कितना ज्यादा या कितना कम होगा यह बताएगा तो हम एक चीज देख लेते हैं कि जैसे माल लीजिए कि दो positive integer है consecutive positive integer है 2 और 3 ठीक है दो consecutive positive integer है इनका अगर average find out करना हो तो हम कैसे find out कर सकते हैं इन दोनों का sum कर देंगे डिवाइड कर देंगे 2 से क्यों कि number of observation 2 है कितना आ जाएगा 5 by 2 that is equal to कितना हो जाता है 2.5 इसी तरीके से अगर दो positive integer और इसके साथ जोड़ दिये जाए इसमें include कर लिए जाए तो क्या हो जाएगा यह 2 हो जाएगा 3 हो जाएगा 4 भी हो जाएगा 5 हो जाएगा अब इसका average find out करने के लिए बोला जाए तो क्या हो जाएगा 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 5 2 sorry by 4 हो जाएगा यहापर by 4 होगा क्यों क्योंकि यहापके अब number of observations कितनी है 4 है ठीक है तो अब हम क्या करेंगे हम यह numbers को add करेंगे 5 प्लस 2 7 3 प्लस 4 7 it means 14 by 4 that is equal to 7 by 2 that is equal to 3.5 तो हम यह क्या देखते हैं कि जब 2 consecutive integers थे तो उनकी value जो आ रहे थी वो आ रहे थी 2.5 जब 4 हुआ मतब next 2 को include कर लिया तो क्या होगी 3.5 होगी it means कि average कितने से increase कर गया 1 से increase कर गया तो उसी तरीके से इस वाली case में भी जो हमारे question वाला case है जिसमें 5 consecutive positive integers हैं उस case में जो average है वो क्या है n है ठीक है अब 2 numbers और add किये तो हमने अभी देखा यहां पर कि 2 next number add करने पर कितने से पढ़ जाती है value वह 1 से increase कर जाती है it means अब कितना हो जाएगी वह n plus 1 हो जाएगी तो हमारा जो option साही होगा वो कोवंसर अफगां option 2 increases by one